नमस्कार दोस्तों, क्या गुड़ चीनी से बेहतर होता है? गुड़ और चीनी दोनों ही गन्ने के रस से बनते हैं, लेकिन इन दोनों को बनाने का तरीका अलग होता है, इसलिए इनके फायदों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। चीनी को बनाते समय यह अपनी सारी न्यूट्रिशनल वैल्यू को गवा देती है, लेकिन गुड़ में वह सारी चीज़ें पाई जाती हैं जो गन्ने में मौजूद होती हैं। गुड़ चीनी से सौ गुना बेहतर होता है, क्योंकि इसमें चीनी के मुकाबले ज़्यादा विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं और सुक्रोज की मात्रा भी बहुत कम होती है। सुक्रोज एक ऐसा पदार्थ है जिसको अगर ज़्यादा मात्रा में लिया जाए तो यह शरीर में डायबिटीज़ का कारण बन सकता है। गुड़ में चीनी से ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है और गुड़ के और भी कई सारे फ़ायदे होते हैं। गुड़ चीनी के मुकाबले इसलिए भी बेहतर होता है क्योंकि यह धीरे धीरे हजम होता है, जिससे अचानक एक बार में ही ब्लड sugar लेवल नहीं बढ़ता। अगर आप चीनी खाएंगे तो ये बहुत जल्दी हजम हो जाएगी और आपके ब्लड sugar लेवल को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगी। मोलासेस एक ऐसा पदार्थ है जिसको चीनी को प्रोसेस करते समय उससे बाहर निकाल दिया जाता है, लेकिन गुड़ में यह पदार्थ वैसा का वैसा ही पाया जाता है। मोलासेस गुड़ की न्यूट्रिशनल वैल्यू के लिए जिम्मेदार होता है। 100 ग्राम गुड़ में 383 कैलोरीज, 0.1 ग्राम फैट, 11 मिलीग्राम आयरन, 0.4 ग्राम प्रोटीन, 70 mg magnesium, 1000 mg potassium और 0.4 mg manganese होता है। चीनी की तरह ही गुड़ भी बहुत सारे तरीकों से खाया जा सकता है। आप चाय या कॉफ़ी में चीनी डालने के बजाय गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ को तोड़कर किसी भी खाने या पीने वाली चीज़ में डाला जा सकता है। यह तो साबित हो गया कि गुड़ चीनी से बेहतर होता है। और अब बात करते हैं गुड़ खाने के फ़ायदों के बारे में। गुड़ खाने का पहला फ़ायदा है कि यह हाजमे में मदद करता है। भारत में खाना खाने के बाद गुड़ डिजर्ट के तौर पर ज़रूर खाया जाता है। खाना खाने के बाद गुड़ खाने से खाने को हजम करने में मदद मिलती है। खाना खाने के बाद गुड़ खाने से कब्ज को दूर करने में भी मदद मिलती है। गुड़ खाने का दूसरा फ़ायदा है कि यह अनीमिया को होने से बचाता है। स्टडीज़ ये दर्शाती है कि मीठी चीज़ों में मौजूद आयरन हमारे शरीर के द्वारा ज़्यादा तेज़ी से इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि दूसरे खाद्य पदार्थों में पाए जाने वाला आयरन हमारा शरीर कम इस्तेमाल करता है। अगर आपके शरीर में आयरन की कमी है तो गुड़ आपकी मदद कर सकता है। एक टेबलस्पून यानी 20 ग्राम गुड़ में 4.4 mg iron मौजूद होता है, यानी दिन की ज़रूरत का 17% आयरन। गुड़ खाने का तीसरा फ़ायदा है कि यह लीवर डिटॉक्सिफिकेशन में मदद करता है। वैसे तो आपका शरीर खुद लीवर में से टॉक्सिन्स को निकालने की क्षमता रखता है, लेकिन गुड़ खाने से लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में और भी मदद मिल सकती है।
गुड़ खाने का चौथा फायदा यह है कि यह आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। भारत में कई बीमारियों को ठीक करने के लिए बनाए जाने वाले काढ़ों में गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। गुड़ में मौजूद मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और यह माना जाता है कि गुड़ खाने से जुकाम और कोल्ड जैसी बीमारियां ठीक होती हैं। गुड़ में कैलोरीज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए जब कोई इंसान बीमार हो तो गुड़ खाने से उसका एनर्जी लेवल बढ़ता है। यह तो हो गई गुड़ के फ़ायदों की बात। गुड़ वैसे तो चीनी से बेहतर होता है क्योंकि इसमें चीनी से ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं, लेकिन फिर भी गुड़ के कुछ नुकसान होते हैं। ज़्यादा गुड़ खाने से टाइप टू डायबिटीज, मोटापा और दिल के रोग होने के चांसेस बढ़ते हैं। इसलिए चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा सेवन भी आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।